Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और latest update और वीडियो के साथ। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आई IGNOU की Website पे। दोस्तों ये अपडेट है आपके प्रमोशन को लेकर। देखो जो भी यूजी पीजी के जो भी स्टूडेंट हैं वो काफ़ी दिन से परेशान थे कि उनको Promote नहीं किया गया। बहुत सारी यूनिवर्सिटियों ने Promote कर दिया, जैसे कि रेगुलर कई सारी यूनिवर्सिटी उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को Promote कर दिया, लेकिन IGNOU की तरफ से अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया था। फाइनली IGNOU की तरफ से यूजी पीजी को Promote करने के लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उसमें कौन कौन से स्टूडेंट होने वाले हैं पूरी डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं। खासकर जो है इसमें तो जो प्रमोशन हो रहा है वो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम और मास्टर प्रोग्राम्स में ही प्रमोशन हो रहा है, सर्टिफिकेट डिप्लोमा के लिए नहीं है। सर्टिफिकेट डिप्लोमा के जितने भी स्टूडेंट हैं सबको एग्जाम देना पड़ेगा। और इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट, कौन कौन से प्रोग्राम्स हैं वो सारी चीज़ें मैं इसमें बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से कंप्लीट देखिएगा, काफ़ी इसमें चीज़ें हैं ऐड की गई हैं जो आपको स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अपने इस दोस्तों के साथ को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उनको भी ये सारी नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों काफ़ी बड़ी अपडेट है, तो वीडियो को ध्यान से देख के और ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके खुद से भी कई बार पढ़िएगा ताकि आपको समझ में आ जाएगा। वैसे जो भी है मैं अपने शब्दों में आपको ध्यान आराम से समझाऊंगा और पॉइंट टू पॉइंट जो बातें हैं मैं क्लियर कर दूंगा। तो चलते हैं आगे वीडियो पे। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसी तरह की latest update और वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा न्यूज एंड अनाउंसमेंट में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं model modalities for the promotion of of the intermediate year semester students of the UG PG programs in the June 2020 term exam. और एक सबसे बड़ी बात ध्यान में रख के आप पूरा नोटिफिकेशन पढ़िएगा इस चीज़ को, क्योंकि जो ये प्रमोशन हो रहा है, जो ये प्रमोशन हो रहा है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट के लिए, वो जून 2020 टर्म एग्जाम्स के लिए हो रहा है, चाहे वो फर्स्ट ईयर को चाहे सेकंड ईयर को। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट ध्यान से समझेंगे इसको, उनका जो प्रमोशन हो रहा है वो जून 2020 टर्म एंड एग्जाम्स के लिए हो रहा है, दिसंबर के लिए नहीं हो रहा है। इस बात को ध्यान में रख के पूरा नोटिफिकेशन पढ़िएगा, तभी आपको नोटिफिकेशन समझ में आएगा। ठीक है, तो ये सारा हेडिंग तो मैं बता चुका हूँ। काउंसिल की मीटिंग हुई, सेवेंटी फिफ्थ मीटिंग में ये डिसीजन फाइनली ले लिया है और स्टूडेंट इवेल्युएशन डिवीजन की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ठीक है, अब प्रोग्राम्स कौन कौन से आते हैं ये ध्यान से समझ लीजिएगा। केवल अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए, सर्टिफिकेट डिप्लोमा के लिए नहीं है। पहले ही मैं बता दे रहा हूँ, बहुत ही सरल शब्दों में समझा रहा हूँ, ज़्यादा इसमें माथापच्ची मत करिएगा। मैं एकदम क्लियरली आपको समझा दे रहा हूँ किन किन स्टूडेंट्स को Promote किया जाएगा और किस तरीके से Promote किया जाएगा, कैसे उनके मार्क्स लगेंगे, सब मैं इसमें बताऊँगा। सर्टिफिकेट डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए नहीं है। तो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में जुलाई में जितने भी इनरोल्ड स्टूडेंट हैं ध्यान से समझ ली देख लीजिएगा कि ये सारे प्रोग्राम्स के स्टूडेंट हैं जो जुलाई 2019 में इनरोल्ड हैं।
फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर, ठीक है, फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर, ध्यान से समझिएगा, फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जुलाई 2019 के लिए B A G, B com G, B S C G, B S W, B T S, B A V T M, B B retailing और सेकेंड ईयर में भी सेम ऐसे ही है, B B A, B com, B S C, B S W, B T S, B B A. इसमें बी ए वी टी एम नहीं है क्योंकि नया लॉन्च हुआ था इसलिए नहीं है, बी बी ए रिटेलिंग है इसमें, ठीक है। तो अब जुलाई में जो भी ये स्टूडेंट हैं ये अपना यहाँ पे देख लेंगे। और सेम वैसे ही जुलाई में 2019 में जो मास्टर में है M com, M E G, M E D, M P S, M M A H, M S O P, M A P C, सारे इसमें प्रोग्राम्स दिए हैं, ये देख लीजिएगा आप। अब जो यहाँ पे नीचे सेकंड कॉलम है वो जनवरी के ये जो सेमेस्टर वाइज स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि एक जो होता है इसमें कि student second semester, fourth semester, intermediate की बात हुई है तो इंटरमीडिएट फाइनल ईयर को छोड़ के पहले का सभी इंटरमीडिएट में आता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। तो बीसीए के जितने भी स्टूडेंट हैं first semester, second semester, third semester, fourth semester जनवरी में, जो भी जनवरी में एनरोल होंगे, क्योंकि जून 2020 टर्म एंड एग्जाम की बात हो रही है इसलिए ये जनवरी 2020 का यहाँ पे दिया है। और जुलाई 2019 इसलिए दिया है क्योंकि एक साल बाद एग्जाम होता है, ईयरली प्रोग्राम्स होते हैं ये सारे के सारे जो बैचलर डिग्री प्रोग्राम्स हैं, ठीक है, वो भी और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम के भी, ठीक है। वैसे सेम आपका जो सेमेस्टर वाइज है वो जुलाई जनवरी में होंगे ट्वेंटी ट्वेंटी में, क्योंकि सिक्स मंथ का जून में पड़ता है, ठीक है। वैसे एमबीए का भी M B A, M B A banking finance, M S C, M S C S, ठीक है, ये सेमेस्टर वाइज जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो first, second, third, fourth semester के लिए, एम एस सी एस के लिए है फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर के लिए, ठीक है। तो ये आप कॉलम समझ ली समझ गए होंगे। आप सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। सेकंड पॉइंट किस किस पे ये नॉट अप्लीकेबल होगा, किसको उनको नहीं Promote किया जाएगा, ये बताया गया। जो एमओयू के थ्रू प्रोग्राम होते हैं, जो कोलैबोरेशन प्रोग्राम चलते हैं IGNOU में, वो उन सभी स्टूडेंट्स को Promote नहीं किया जाएगा, ठीक है। जैसे कि सीए के साथ, सीएस के साथ और जो है बीएचएम के स्टूडेंट है जो आईएचएम के साथ कोलेबोरेशन है, ठीक है। ये कोलेबोरेशन वाले कोई भी प्रोग्राम्स को Promote नहीं किया जा रहा है, ठीक है। बी जिसमें जो है B Ed, B L I S, M L I S, B H M, M A, M H A, ठीक है, B S C nursing, B com N F, C N A, M को M com F N T, B B A service management वगैरह जितने भी ये प्रोग्राम है यहाँ लिस्टेड है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख लीजिएगा ध्यान से। अब बात आती है सबसे जो है ट्रिकी पॉइंट यहाँ पे दिया है, जो ज़्यादा ट्रिकी भी नहीं है, लेकिन आप ध्यान से समझ लीजिएगा, मैं आराम से समझाऊंगा, आपको समझ आ जाएगा। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम थर्ड पॉइंट में जो दिया है, थर्ड पॉइंट में है कि फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट होंगे, जो फर्स्ट ईयर में एनरोल्ड होंगे जुलाई 2019, उनका कोई प्रीवियस नहीं होगा, उनको मार्क्स कैसे दिया जाएगा, यह बात कही गई है। आप सरल से समझ लीजिए। तो उनको मार्क्स जो दिया जाएगा वो जैसे मोटे हेडिंग में लिखा है, term end exams grades in the first year Courses will be assigned on the basis of the marks grade obtained in term end of year second second year courses. दो अभी आपका जो जुलाई में जो इनरोल्ड हुआ होगा उनका जून में एग्जाम पड़ रहा है, वो नहीं दे पाए हैं, उनको प्रमोट तो कर दिया जाएगा, लेकिन कैसे प्रमोट किया जाएगा, कैसे मार्क्स दिया जाएगा, वो जब सेकेंड ईयर का अपना एग्जाम देंगे जो कि दिसंबर या जून में नेक्स्ट ईयर में पढ़ने वाला है, वो एग्ज़ाम देने के बाद वो एग्ज़ाम देने के बाद उसके मार्क्स के बेसिस पे वो प्रमोट किया जाएगा। वो जब आप उसको एग्ज़ाम दे देंगे उसके बेसिस पे आपको प्रमोट किया जाएगा, ठीक है, सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम कोर्सेज के बेसिस पे। ये फर्स्ट ईयर के लिए बात हो रही है जो उनका कोई प्रीवियस नहीं है, ठीक है, तो वो सेकेंड ईयर के मार्क्स के हिसाब से प्रमोट किया जाएगा। अब थर्ड सेकेंड पॉइंट में आ जाइए, जो सेकेंड ईयर के जैसे जुलाई में इन्होंने सेकेंड ईयर में इनरोल किया होगा, उनका जून में टर्म एंड एग्जाम पड़ रहा होगा, उनको कैसे प्रमोट किया जाएगा? उनको प्रमोट किया जाएगा उनके फर्स्ट ईयर के मार्क्स के हिसाब से, उनका फर्स्ट ईयर हो चुका है, ठीक है, उनका फर्स्ट ईयर हो चुका है, उसके बेसिस पे उनको प्रमोट कर दिया जाएगा, मार्क्स दे दिए जाएंगे, ठीक है। सेम ऐसे ही जो आपका थर्ड पॉइंट में है, जो सीबीसीएस के स्टूडेंट है, दो सेमेस्टर होते हैं उसमें जो है दोनों सेमेस्टर का एग्जाम एक ही साथ होता है, जो कि जून ट्वेंटी ट्वेंटी में पढ़ने वाला था, उनको कैसे ग्रेडिंग ग्रेड दिया जाएगा? उनको थर्ड फोर्थ सेमेस्टर जो कि उनका सेकेंड ईयर का एग्जाम जब होगा उसके हिसाब से फर्स्ट ईयर का मार्क्स दिया जाएगा। सेम वही बात लिखी गई है, पूरा डिटेल में आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे मैं। <clears throat> और वैसे सेम फोर्थ पॉइंट में जो लिखा गया है, फोर्थ पॉइंट में ही सेम ऐसे लिखा गया, BC student intermediate से January 2020 will be exempted for the intermediate exam in their respective intermediate semester June 2020। The marks will be the the marks and grade will be term intermediate semester based and based on marks of obtained term exam previous subsequent as the case year be sub semester. ठीक है, तो अगर उनका पहले हो गया, क्योंकि दिसंबर 2019 में ही एक टर्म एंड पड़ा होगा, या फिर जनवरी में जो है उनका फर्स्ट सेमेस्टर होगा जून में पड़ा होगा, तो उनका सेकेंड सेमेस्टर के हिसाब से जो कि अभी उनका होने वाला है फरवरी में, जो कि दिसंबर का रिशेड्यूल हुआ है, उसके हिसाब से सेम ऐसे ही दो सबको मार्क्स इसी तरीके से दिए जाएंगे। तो आप इसको ध्यान से समझिएगा कि काफ़ी थोड़ा सा ट्रिकी कर दिया उन्होंने बस, और पहले ऐसे नहीं लिख दिया, सेम सेम सिंपल से लिखना चाहिए था, बाकी समझ में तो आ जाएगा, आप पढ़ोगे तो ज़्यादा ट्रिकी भी नहीं, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट के लिए सेम ऐसे सेम ऐसे ही पोस्ट ग्रेजुएट के लिए जिनका कोई फर्स्ट ईयर नहीं है, ठीक है, जिनका कोई प्रीवियस ईयर नहीं है, उनको सेकेंड ईयर के कोर्सेज के हिसाब से मार्क्स दिए जाएंगे। सेम ऐसे इसमें भी लिखा है फोर्थ पॉइंट में। और M C A B C A के लिए सेम ऐसे ही, ठीक है। एम सी ए बी सी ए के लिए जून 2020 का आप दिमाग में रखिएगा, जून 2020 टर्म एंड एग्जाम के हिसाब से बात हो रही है, उसी को ध्यान में रख के आप समझिएगा सारी बात को, तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि केवल जून 2020 टर्म एंड एग्जाम के लिए ही प्रमोशन की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। और आगे सेम ऐसे बैंकिंग एंड फाइनेंस के लिए है कि जो जून 2020 में टर्म एंड एग्जाम होगा उन्हीं को जिनका पढ़ रहा होगा, चाहे first second third fourth fifth semester तक प्रमोशन हो रहा है, जैसे कि आपने ओपन नोटिफिकेशन में देख ही लिया होगा, जो कि सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम्स होंगे जो फिफ्थ सेमेस्टर तक प्रमोट किया जा रहा है। अगर उनका जून 2020 में पढ़ रहा है उनका टर्म एंड एग्जाम, उनको प्रमोट किया जाएगा उनके प्रीवियस या फिर आने वाले टर्म एंड एग्जाम के बेस के मार्क्स पे, ठीक है।
अब आगे चलते हैं। अगर वैसे सेम यहाँ पे लिखा है student do not want to promote as per the guidelines term exam February में, जो प्रमोट नहीं होना चाहते यूजीसी गाइडलाइंस वो उनको टर्म एंड एग्जाम वो दे सकते हैं, जो फरवरी में पढ़ रहा है उसमें एग्जाम दे दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो है नोटिफिकेशन चेंज भी हो जाएगा time to time depending upon the prevailing circumstances due to COVID nineteen two thousand nineteen sorry COVID nineteen pandemic. कोई कोविड का पेंडेमिक हिसाब से ये टाइम टू टाइम चेंज भी हो सकता है, तो रिवाइज गाइडलाइन में भी आ सकती है, तो ध्यान से आप वेबसाइट को विजिट करते रहिएगा। सातवां पॉइंट जो है, जो जो उसको जो एग्जाम्पशन की बात कही गई इसमें, जो कि अगर आप जून 2020 टर्म एंड टर्म एंड के एग्ज़ाम के लिए ही अगर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में जो है इनरोल किए होंगे तभी आपको एग्जाम्पशन दिया जाएगा, अदरवाइज नहीं दिया जाएगा। उन बाकी लोगों के लिए रिस्ट्रिक्टेड है, उनके लिए कोई एग्जाम्पशन नहीं है। यूजी पीजी के स्टूडेंट्स के लिए बात हो रही है। तो टर्म एंड एग्जाम जून के लिए अगर आप अपना री रजिस्ट्रेशन करवाए होंगे तभी आपको फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में प्रमोट किया जाएगा, अगर आपका फर्स्ट ईयर का एग्जाम पड़ रहा है जून में या सेकेंड ईयर का पड़ रहा है, ठीक है। सेम आपका जो है जो बैंकिंग एमबीए और एमबीए बैंकिंग एंड फाइनेंस के लिए बात कही गई है, ठीक है। आपके फाइव कोर्सेज होते हैं, फाइव कोर्सेज में अगर आपका जून ट्वेंटी ट्वेंटी में अगर अगर फाइव कोर्सेज हैं तो फाइव कोर्सेज के लिए आपका जो है आपको प्रमोट कर दिया जाएगा। अगर जून ट्वेंटी ट्वेंटी में कोई भी आपका सेमेस्टर ईयर पढ़ रहा है, ठीक है, उसमें आपको प्रमोशन मिलेगा। अगर उसमें आपका एम एस हंड्रेड कंटेन करता है, अगर एम एस हंड्रेड सब्जेक्ट है, ठीक है, एम एस हंड्रेड सब्जेक्ट है तो उसमें आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा, बाकी चार कोर्सेज में कर दिया जाएगा। हर सेमेस्टर में पांच कोर्सेज होते हैं, एम एस हंड्रेड एक कोर्स होता है, अगर उस अगर वो पढ़ रहा है आपके जून ट्वेंटी ट्वेंटी में तो चार कोर्स में प्रमोट कर दिया जाएगा, एम एस हंड्रेड में प्रमोट नहीं किया जाएगा, ठीक है। और नौवां पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान से समझ लीजिएगा। The university will make provision in the in the online submission of term end exam form for those student who do not want to be promoted as per the guidelines want to be appear in term end exam in February, ठीक है। तो जो भी यूनिवर्सिटी के गाइडलाइन जो ऊपर सारे लिखे हैं उसमें प्रमोट नहीं होना चाहता है उसके लिए अलग से गाइडलाइन बनाई जाएगी। और टर्म एंड एग्जाम जो जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जो पढ़ रहा है फरवरी में, उसमें वो एग्ज़ाम दे सकता है, ठीक है। और फॉर्म जो है, फॉर्म में जो फॉर्म भरा जा रहा है उसमें कुछ चेंजेस भी किए जाएंगे ताकि वो जून twenty twenty term exam exam दे सके, अब प्रमोट जो नहीं होना चाहते हैं, ठीक है। ध्यान से समझ लीजिएगा इसको, ठीक है। और अब जो ये नोट नीचे जो लाइन लिखी गई, vide S C D notification dated thirty July twenty twenty, it is reiterated that it in the ODL system. ये सारी बातें मैं बता दूं आप सिंपल्स में। इसमें क्या होता है, ओडीएल सिस्टम में ये होता है कि आप ओडीएल और रेगुलर के हिसाब से मैं बता दूंगा। रेगुलर में क्या होता है, जब तक आप फर्स्ट ईयर पास नहीं करते आप सेकंड ईयर में नहीं जा सकते, एनरोल नहीं कर सकते, एडमिशन नहीं ले सकते। लेकिन ओडीएल सिस्टम में ऐसा नहीं है, आपको बिना एग्ज़ाम दिए first year, second year, third year में बैचलर की बात कर रहा हूँ, आप बिना एग्ज़ाम दिए मास्टर में सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर में जा सकते हैं। तो यही बात कही गई है कि जो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो होते हैं वो उनको पता नहीं होता है और इसमें जब तक वो फर्स्ट ईयर पास नहीं करते सेकेंड ईयर में इनरोल नहीं होते, क्योंकि इसमें अभी बात आएगी बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम तो दे दिए होंगे लेकिन कुछ पास नहीं होंगे तो सेकेंड ईयर में री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया होगा, तो वो बाद में उनको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि उनका अगर जून ट्वेंटी ट्वेंटी में सेकेंड ईयर पढ़ रहा होता, उन्होंने अगर इनरोल करवाया होता तो वो प्रमोट हो जाते, ठीक है, उसमें उनका नुकसान हो जाएगा। इसीलिए IGNOU में ऐसा है कि आप बिना फर्स्ट ईयर का एक भी एग्ज़ाम दिए, बिना असाइनमेंट दिए, सब कुछ किए बिना आप सेकेंड ईयर में, फिर उसके बाद बिना फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम दिए फाइनल ईयर थर्ड ईयर में बैचलर डिग्री में प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं। वही सारी बातें इसमें कही गई हैं। तो अभी आगे से आप चाहे एग्ज़ाम पास करो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का या नहीं, या first semester third third semester, लेकिन अपना नेक्स्ट सेमेस्टर या ईयर में आप इनरोल री रजिस्ट्रेशन जरूर करवा लें, ठीक है। तो अब जो जो नेक्स्ट पॉइंट है जो मैं बता दूंगा, the other details regarding examination criteria, exam form submission fee, ECT will be intimated through the separate notification. और भी जो अदर क्राइटेरिया है या जो भी और चीज़ें आएंगी एग्जामिनेशन के लिए, फॉर्म सबमिशन के लिए, जो फ़ी वगैरह के लिए, वो अलग से नोटिफिकेशन सेपरेट आएगा, वो वेबसाइट पर डाला जाएगा। तो आप भी वेबसाइट देखते रहिए, मैं भी देखता रहूँगा, जब भी नोटिफिकेशन आएगा आपको बताऊँगा। और इसमें कोई भी ऐसा पॉइंट है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के या ईमेल करके पूछ सकते हैं, मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो आप भी ये नोटिफिकेशन ध्यान से पढ़ लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप जाकर कर सकते हैं, या फिर आप IGNOU की होम वेबसाइट पर भी आके आप यहाँ से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बस यही था दोस्तों इस नोटिफिकेशन में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी ये नोटिफिकेशन मिल सके। आगे कोई और अपडेट आएगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।